दिव्या भारती एक भारतीय फिल्म अभिनेत्री थीं, जिन्होंने 1990 के दशक की शुरुआत में कई व्यावसायिक रूप से सफल हिंदी और तेलुगु भाषा की फिल्मों में अभिनय किया। महज 19 साल की उम्र में बॉलीवुड पर राज करने वाली दिव्या भारती को 23 साल से ज्यादा का समय हो गया है, लेकिन आज भी वह लोगों के दिलों में जिंदा हैं। वह बहुत कम समय में खुद को 90 के दशक की अग्रणी अभिनेत्री के रूप में स्थापित करने में सफल रही। अभिनय के अलावा भारती की छवि प्रभावशाली व्यक्तित्व की थी। दिव्या भारती का प्रारंभिक जीवन। एक दिव्या भारती शुरुआती दिनों से ही मुंबई में रहती थीं। उनके पिता का नाम ओम प्रकाश भारती और माता का नाम मीरा भारती था। पिता ओमप्रकाश बीमा एजेंट थे। उनके पिता ने दो शादियां की और दिव्या भारती दूसरी शादी से सबसे बड़ी लड़की थीं। दो दिव्या भारती शुरू से ही फिल्मी दुनिया में कदम रखना चाहती थीं, इसलिए उन्हें कम उम्र से ही फिल्मों के ऑफर मिलने लगे। उन्हें 14 साल की उम्र में फिल्मों के ऑफर मिलने लगे। तीन दिव्या भारती ने बहुत कम उम्र से फिल्म इंडस्ट्री में काम करना शुरू कर दिया था, इसलिए कम उम्र से ही काम करने के कारण वह ज्यादा पढ़ाई नहीं कर पाईं। उन्होंने मानेकजी कूपर हाई स्कूल से केवल कक्षा बल का अध्ययन किया। चार दिव्या भारती ने बहुत कम उम्र में फिल्मों में अपना करियर शुरू किया और उनके प्रयास 14 साल की उम्र में शुरू हो गए। कई असफल प्रयासों के बाद उन्होंने 1990 में 16 साल की उम्र में सफल तेलुगु फिल्म बोब्बिली राजा से अपनी शुरुआत की। प्रारंभिक समय में भारती को कम महत्व की भूमिकाएं दी जाती थीं। पांच दिव्या भारती ने क्रमशः शाहरुख खान, गोविंदा और ऋषि कपूर जैसे प्रशंसित अभिनेताओं के साथ शोला और शबनम और दीवाना जैसी फिल्मों में सफलता हासिल की। बाद में उन्होंने सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उन्होंने उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच 14 से अधिक हिंदी फिल्मों में अभिनय किया और हिंदी सिनेमा में अटूट कीर्तिमान स्थापित किया। छह उनकी अंतिम पूर्ण फिल्में सहकलाकार कमल सदाना के साथ रंग और अभिनेता जैकी श्रॉफ के साथ शतरंज थीं, जो दिव्या भारती की मृत्यु के बाद रिलीज हुई थीं। दिव्या भारती का फिल्मी करियर सफर। एक दिव्या भारती का फिल्मी करियर बहुत बड़ा नहीं था। उन्होंने कुछ ही दिनों में अपना नाम कमाकर इस दुनिया को छोड़ दिया। आप इस लेख में जान पाएंगे कि उनकी मृत्यु कब हुई और दिव्या भारती ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत कब से की।
दो, दिव्या भारती ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत महज चौदह साल में की थी। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत 1990 में एक तेलुगु फिल्म बॉब्बिली राजा से की थी। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में दिव्या भारती को फिल्म विश्वात्मा से सफलता मिली। इस फिल्म में एक गाना था, सात समुंदर पार में तेरे पेचे पेचे आ गया। इस गाने ने बड़ा मुकाम हासिल किया और सुपरहिट रहा। इस गाने के चलते दिव्या भारती सफलता की सीढ़ियां छूने लगीं। तीन, अब दिव्या भारती को इंडस्ट्री में पहचान की जरूरत नहीं है। अब वह बहुत प्रसिद्ध हो चुकी थी। इसके बाद कई तरह की फिल्मों के ऑफर आने लगे। अगली फिल्म गोविंदा के साथ दिव्या भारती। शोला और शबनम इस फिल्म ने रिकॉर्ड तोड़े। चार, उन्नीस सौ नब्बे में अपने फिल्मी करियर की शुरुआत करने वाली दिव्या भारती की उन्नीस सौ तिरानवे में होटल की छत से गिरकर मौत हो गई थी। इसलिए सिर्फ तीन साल में दिव्या भारती ने पूरे बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपना झंडा लहरा दिया। पाँच, इस समय तक दिव्या भारती पूरी इंडस्ट्री पर छा चुकी थीं। सभी अभिनेता और अभिनेत्रियां दिव्या भारती के साथ काम करना चाहते थे। वह अपनी एक्टिंग में शत प्रतिशत रंग दिखा रही थीं, जिससे निर्देशक और फिल्म की अच्छी खासी कमाई हो रही थी। इन्हीं सब कारणों से दिव्या भारती कम समय में लोगों और फिल्म निर्माताओं की पहली पसंद बन गईं। दिव्या भारती की फिल्में बोब्बिली राजा तेलुगु 1990, विश्वात्मा उन्नीस सौ बानवे, शोला और शबनम उन्नीस सौ बानवे, दिल का क्या कसूर उन्नीस सौ बानवे, दीवाना उन्नीस सौ बानवे, गीत उन्नीस सौ बानवे, जान से प्यारा उन्नीस सौ बानवे, दिल आशना है उन्नीस सौ बानवे, बलवान उन्नीस सौ बानवे, रंग उन्नीस सौ तिरानवे, क्षत्रिय उन्नीस सौ तिरानवे। दिव्या भारती की मृत्यु पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को रात करीब 11 बजे दिव्या भारती मुंबई के वर्सोवा में अपने तुलसी अपार्टमेंट की पांचवीं मंजिल की बालकनी से गिर गईं। उसे कूपर अस्पताल के आपातकालीन विभाग में ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मौत का तात्कालिक कारण सिर के पिछले हिस्से पर भारी आघात और अत्यधिक रक्तस्राव था और मीडिया द्वारा कई कारणों को प्रसारित किया गया, जिसमें शराब के प्रभाव में आना, आत्महत्या करना और अंडरवर्ल्ड माफिया के साथ उसके पति की भागीदारी शामिल थी। शौक में यह सब शामिल है।
उन्नीस सौ अट्ठानवे में मुंबई पुलिस ने जांच की थी और मौत का कारण आकस्मिक मौत बताया गया था, लेकिन उनकी मौत का असली कारण आज भी एक रहस्य बना हुआ है। सात अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को मुंबई के विले पार्ले श्मशान घाट में उनका अंतिम संस्कार किया गया। आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसे लेगी, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। यदि आपको यह पोस्ट अच्छी लगी हो तो आप इस पोस्ट को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं।